जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel R one G K study में। इस वीडियो में हम जानेंगे टॉप 25 इंपॉर्टेंट gk question के बारे में। ऑल एग्जाम आपको इंपॉर्टेंट एमसीक्यू यदि किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हैं, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। यदि हमारे चैनल पहली बार हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए। तो आपका पहला प्रश्न है क्वेश्चन नंबर एक, अंतसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरों को क्या कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न है फ्रेंड्स, याद रखेंगे अंतसागरीय भूकंपों द्वारा उत्पन्न समुद्री लहरों को क्या कहा जाता है? तो सुनामी कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर दो, पंजाब में भक्ति आंदोलन का जनक आपको किसे कहा जाता है? ऐसे प्रश्न आपको एग्जाम में बार बार देखने को मिलते हैं। तो पंजाब में आपको भक्ति आंदोलन का जो जनक है वो किसे आपको माना जाता है? तो याद रखेंगे गुरु नानक जी को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। गुरु नानक जी को पंजाब में भक्ति आंदोलन का आपको जनक माना जाता है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर तीन, महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय किसकी शिक्षाओं द्वारा आपको फैला है? महाराष्ट्र में जो आपको भक्ति संप्रदाय किसकी शिक्षाओं द्वारा आपको फैला है? तो संत ज्ञानेश्वर, याद रखेंगे ज्ञानेश्वर, संत ज्ञानेश्वर द्वारा आपको महाराष्ट्र में भक्ति संप्रदाय की जो शिक्षाओं द्वारा फैला है आपको संत ज्ञानेश्वर द्वारा। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर चार, रिक्टर स्केल से किसकी तीव्रता आपको मापी जाती है? रिक्टर स्केल से आपको किसकी तीव्रता को मापी जाती है? तो याद रखेंगे भूकंप की तीव्रता को मापी जाती है। किससे मापी जाती है? तो रिक्टर स्केल के द्वारा भूकंप की तीव्रता आपको मापी जाती है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर पाँच, सुनामी किस भाषा का शब्द है? आपको सुनामी जो है वो किस भाषा का शब्द है? तो जापानी भाषा का। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा आपको सुनामी जापानी भाषा का शब्द है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर छः, जिस स्थान पर भूकंप की उत्पत्ति होती है उसे क्या कहा जाता है? जिस स्थान पर आपको भूकंप की जो उत्पत्ति होती है उसे आपको क्या कहा जाता है? तो याद रखेंगे भूकंप मूल कहा जाता है। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जिस भी स्थान पर आपको भूकंप की उत्पत्ति होती है उसे भूकंप मूल के नाम से जाना जाता है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर सात, भूकंप की दृष्टि से कौन सबसे खतरनाक सागर है? सबसे खतरनाक आपको सागर कौन सा है भूकंप की दृष्टि से? तो याद रखेंगे प्रशांत महासागर। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। प्रशांत महासागर आपको भूकंप की दृष्टि से सबसे खतरनाक आपको सागर है प्रशांत महासागर। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर आठ, भारत का सिंह द्वार आपको किसे कहा जाता है? भारत का सिंह द्वार आपको कोलकाता को। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का प्रवेश द्वार आपको मुंबई को कहा जाता है और भारत का सिंह द्वार आपको कोलकाता को कहा जाता है।
अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर नौ, झीलों का नगर आपको किसे कहते हैं? जो झीलों का नगर है आपको किसे कहा जाता है? तो उदयपुर को। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। झीलों का नगर आपको याद रखेंगे किसे कहा जाता है? तो उदयपुर को झीलों का नगर आपको कहा जाता है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर दस, भारत का हृदय आपको स्थल किसे कहा जाता है? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, भारत का हृदय स्थल याद रखेंगे इस प्रश्न को, जो भारत का हृदय स्थल है आपको किसे कहा जाता है? तो मध्य प्रदेश को। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत का हृदय स्थल आपको मध्य प्रदेश को कहा जाता है। ऐसे प्रश्न आपको एग्जाम में देखने को मिलते हैं। यदि हमारे चैनल में पहली बार आए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को जरूर लाइक कर दें। यदि किसी वीडियो का pdf चाहते हैं तो हमारे telegram channel से जरूर जुड़िएगा, जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। तो अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, भारत का पेरिस आपको किसे कहा जाता है? भारत का पेरिस किस शहर को कहा जाता है? तो जयपुर शहर को भारत का पेरिस आपको कहा जाता है, जयपुर शहर को। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर बारह, त्योहारों का नगर किसे कहते हैं? त्योहारों का जो नगर है आपको किसे कहा जाता है? तो मदुरै को। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर होगा। मदुरै को आपको त्योहारों का नगर आपको कहा जाता है। नेक्स्ट हो जाएगा आपको क्वेश्चन नंबर तेरह, धान की डालियां किसे कहा जाता है? धान की डालियां किस राज्य को कहा जाता है? भारत की धान की डालियां तो छत्तीसगढ़ राज्य को। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। छत्तीसगढ़ राज्य को भारत की धान की डालियां आपको कहा जाता है। नेक्स्ट प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर चौदह, मंदिरों का पुण्य भूमि आपको कहा जाता है। मंदिरों का पुण्य भूमि आपको किस राज्य को? तो तमिलनाडु राज्य को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर होगा। मंदिरों का पुण्य भूमि याद रखेंगे इस प्रश्न को, तमिलनाडु राज्य को कहा जाता है। नेक्स्ट है हमारा क्वेश्चन नंबर पंद्रह, भारत का शोक किस नदी को कहा जाता है? भारत का शोक याद रखेंगे इस प्रश्न को, भारत का शोक आपको किस नदी को कहा जाता है? तो कर्मनाशा नदी को। इंपॉर्टेंट प्रश्न है आपको, कर्मनाशा नदी को भारत का शोक नदी आपको कहा जाता है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर सोलह, भूपेन हजारिका किस राज्य से संबंधित है? किस राज्य से संबंधित है आपको भूपेन हजारिका? तो असम राज्य से। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। असम राज्य से संबंधित है आपको भूपेन हजारिका। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर सत्रह, बंगाल का शोक आपको किस नदी को कहा जाता है? सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट है, वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। ऐसे प्रश्न आपको एग्जाम में बार-बार देखने को मिलते हैं। तो बंगाल का शोक आपको किस नदी को कहा जाता है? तो दामोदर नदी को। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। दामोदर नदी को बंगाल का शोक आपको कहा जाता है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर अठारह, बिहार का शोक आपको किस नदी को कहा जाता है? बिहार का शोक आपको तो याद रखेंगे कोशी नदी। ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बिहार का शोक आपको कोशी नदी को कहा जाता है।
अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर 19, विश्व में कौन सी नदी है जिस नदी में मछली नहीं पाई जाती है? विश्व की वो कौन सी नदी है जिसमें आपको एक भी मछली नहीं पाई जाती है? तो याद रखेंगे जॉर्डन नदी। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। जॉर्डन नदी में आपको एक भी मछली नहीं पाई जाती है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर 20, विकासशील देशों में कितने प्रतिशत भाग पर आपको कृषि की जाती है? वीवीआई प्रश्न, इस प्रश्न को आप नोट कर सकते हैं। विकासशील देशों में आपको कितने प्रतिशत भाग में कृषि की जाती है? तो याद रखेंगे 60% भागों में। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। 60% भागों में विकासशील देशों में आपको कृषि की जाती है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट हो जाएगा हमारा क्वेश्चन नंबर 21, कोयले की खदान में विस्फोट करने, करने वाली गैस प्रायः कौन सी होती है? आपको जो कोयले की खदान में विस्फोट करने वाली प्रायः गैस है आपको वो कौन सी होती है? तो मीथेन गैस। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। मीथेन गैस आपको कोयले की खदान में विस्फोट करने वाली प्रायः आपको गैस होती है। अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर 22, दादा साहेब फाल्के पुरस्कार किस मंत्रालय की ओर से दिया जाता है? किस मंत्रालय की ओर से आपको दादा साहेब फाल्के पुरस्कार जो है वो दिया जाता है? तो सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा। याद रखेंगे सूचना और प्रसारण मंत्रालय द्वारा दादा साहेब फाल्के पुरस्कार आपको दिया जाता है। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर 23, छत्रपति शिवाजी का राज्य अभिषेक करने वाला पंडित आपको गंगा भट्ट था, वो कहाँ का निवासी था? जिन्होंने आपको छत्रपति शिवाजी महाराज का राज्य अभिषेक किया था, पंडित गंगा भट्ट का आपको निवास स्थान था आपको बनारस में। ऑप्शन बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। बनारस आपको गंगा भट्ट का निवास स्थान था। अगला है हमारा क्वेश्चन नंबर 24, भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण आपको किसके द्वारा किया गया था? भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड का जो निर्माण है वो किसके द्वारा किया गया था, किस शासक के द्वारा? तो शेर शाह सूरी के द्वारा। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। भारत में ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण आपको शेर शाह सूरी द्वारा किया गया था। अगला प्रश्न है हमारा क्वेश्चन नंबर 25, नीति आयोग की स्थापना आपको कब हुई थी? मोस्ट इंपोर्टेंट प्रश्न, इस प्रश्न को आप नोट कर सकते हैं। नीति आयोग की जो स्थापना हुई थी वो कब हुई थी? तो 1 जनवरी 2015 ईस्वी में। याद रखेंगे ऑप्शन सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। 1 जनवरी 2015 ईस्वी में नीति आयोग की आपको स्थापना हुई थी। तो सारे प्रश्न आपको इंपॉर्टेंट थे एग्जाम से रिलेटेड। तो मैं ऐसा वीडियो आपको पसंद आई, वीडियो पसंद है वीडियो को जरूर लाइक कर दे। यदि हमारे चैनल पहली बार हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि किसी वीडियो का आप pdf चाहते हैं तो हमारे telegram channel से जरूर जुड़िएगा, जो आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।